कि आज मैं सुभे दवायरका में भगवान दवायरका दीश के दर्शन करके उन्हें प्रणाम करके राजकोट आया हूँ दवायरका को बेर दवायरका से जोडने वाले सुदर्शन सेतु का लोकारपन भी बैने किया है द्वारका की इस स्यवा के साथ साथ ही आज मुझे एक अद्भूत अध्यात्मिक साधना का लाभ भी मिला है प्राचीन द्वारका जिसके बारे में कहते हैं कि उसे खूद भगवान स्री कश्ट्न ने बसाया था आज वो समंदर में डूब गई है आज मेरा सौभाय किया था कि मैं समंदर के भीतर जाकर बहुत गहराई में चला गया और भीतर जाकर मुझे उस समंदर में डूब चुकी स्री कश्ट्न नवाली द्वार का उसके दर्शन करने का और जो अवसेथ हैं उसे स्पर्ष करके जीवन को धन्य बनाने का पूजन करने का वहां कुछ पल प्रभु स्री कर्श्ट्न का स्मर्ण करने का मुझे सवभागी मिला मेरे मन में लंबे अर्शे से ये इच्छा थी कि भगवान कृष्ट्न की बसाई उस द्वार का भले पानी के बीतर रही हो कभी न कभी जाऊंगा मत्था देखूंगा और वो सवभाग्या आज मुझे मिला प्राचिन ग्रद्धों में द्वार का के बारे में पढ़ना पुरातित्व भीदों की खोजों को जानना ये हमें आस्चेरिय से भर देता है आज समंदर के भीतर जाकर मैंने उसी द्रश्य को अपनी आँखों से देखा उस पवित्र भूमी को स्पर्स किया मैंने पूजन के साथ ही वहां मोर पंख को भी अर्पित किया उस अनुभाव ने मुझे कितना भाव विभोर किया है इस शब्दों में बताना मेरे लिए मुश्किल है समंदर के गहरे पानी में मैं यही सोच रहा था कि हमारे भारत का वैभाव उसके विकास का स्तर कितना उंचा रहा है मैं समुदर से जब बहार निकला तो भगवान स्री कृष्ण के आशिरवात के साथ साथ मैं द्वार का की प्रेणा भी अपने साथ लेके आया थो विकास और विरासत के मेरे संकल्पो को आज एक नई ताकत मिली है नई उर्जा मिली है विक्षिद भारत मेरे लक्ष से आज दैविय विश्वास उसके साथ जुड़ गया है झाल